पिछले नव वर्षों में ब्रस्टाचार को कंट्रोल करने के इमांदार प्रयास हुए है आप पेसे बहुत सरे विद्यारती वो होंगे जो 2014 में आज से 10 साल पहले उनकी उमर क्या होगी कोई दावस कोई बारा कोई चाउदा तो उस समय उनको पता ही नहीं होगे हिड्लाइन अख़बार में क्या आती थी कैसे प्रस्टाचार ने देश को बर्बाद करके रखा था कि साथियों आज मैं बड़ा गर्व से कह सकता हूं कि बिचोलियों और लिकेज को रोकने के लिए नए टेक्नोलोजी आधारिस सिस्टीम हमने बनाए है कि कई तरह के रिफॉर्म लाकर और दलालों को सिस्टेम से बहार कर एक पारदर्सीज व्यवस्ता बनाई गई है कि बेइमानों को सजा और इमानदारी को सम्मान दिया जा रहा है कि बहरान हूं आजकल मुझे पर एक आरोप क्या है कि मुदी लोगों को जेल में डालता है अब मुझे बताई भई देश का माल चोरी किया है तो कहां रहेंगे कहां रहना चाहिए कि ढूंडूंड करके भेजना चाहिए और नहीं भेजना चाहिए जो काम आप चाहते हैं वहीं मैं कर रहा हूं ना कि कुछ लोग बड़े परेशान हैं कि साथियों कि विकास की यांत्रा को जारी रखने के लिए क्लीन क्लियर और स्टेबल गवनन्स बहुत जरूरी है अगर आपने निश्य कर लिया तो 2047 तक भारत को एक विक्सीत समय वेशी और आत्मंदिर फर्देश्ट बनने से कोई नहीं रोख सकता कि साथियों एक और बात भी हमें ध्यान रखने होगी कि सिर्फ भारत भी आपसे बहतर करने के अपेशा नहीं कर रहा है कि पूरी दुनिया कि आपको उमीद की नजर से देख रही है कि दुनिया को भारत का और भारत के युवाओं का पोटेंशल और परफॉर्मांस दोनों का पता चल चुका है कि अब उनको समझाना नहीं पड़ता है इंडिया का बेटा है तो क्या होगा इंडिया की बेटी यह तो क्या होगा वो समझ जाते है भई यह तो मालो कि दुनिया की प्रगति के लिए भारत की प्रगति और भारत के युवाओं की प्रगति बहुत आवशक है कि मैं निश्चिंत होकर कि देश को असंभव लगने वाली गारंटियां दे पाता हूं तो उसकी बज़े से आप देश वांच्यों का उसके पीशे जो ताकत है ना वहाप मेरे साथ्यों का सामर्त है कि मैं उन गारंटियों को पूरा कर पाता हूं तो उसके पीशे भी आप जैसे युवाओं का सामर्त होता है कि मैं दुनिया के मंचों पर जोड़दार तरीके से भारत की बात रख पाता हूं तो उसकी प्रेणा भी मेरी युवाओं शक्ती है इसलिए भारत का युवाओं मेरी असली ताकत है मेरा पूरा सामर्त उसी में है